हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में यूं तो एक से बढ़कर एक विलन देखने को मिले। खलनायक का नाम आते ही दर्शकों के जहन में एक ऐसा किरदार आता है जिससे सब नफरत करते हैं। मोगेम्बो हो, गब्बर हो या बैडमैन के रूप में जाने जाने वाले गुलशन ग्रोवर, लेकिन इन सब के बीच एक नाम ऐसा है जिन्हें हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का सबसे स्टाइलिश और खूंखार विलन के नाम से पुकारा जाता है। इस विलन ने 23 साल पहले Salman Khan के साथ काम किया था, लेकिन उसके बाद सालों तक साथ नहीं दिखाई दिए। आलम यह था कि Salman Khan का नाम सुनते ही एक्टर चिढ़ जाता था। कात्या, कांचा चीना और चतुर सिंह जैसे रोल्स के जरिए लोगों को डरा चुके इंडस्ट्री के सबसे स्टाइलिश और खूंखार विलन danny denzongpa और Salman Khan के रिश्ते में 23 साल तक खटास रही, लेकिन फिर अचानक से सब कुछ बदल गया और एक्टर ने उन्हें 1980 का अमिताभ बच्चन बताकर इंडस्ट्री का रियल हीरो बता डाला। क्यों हुई थी दोनों की लड़ाई और फिर कैसे डैनी के मन में भाईजान के लिए प्यार पनप गया, आइए आपको बताते हैं। साल 1991 में Salman Khan और danny denzongpa ने फिल्म Sanam Bewafa में एक साथ काम किया था। फिल्म में उन्होंने सलमान के पिता का किरदार निभाया था, लेकिन इस फिल्म के दौरान ही दोनों के बीच काफी मनमुटाव होने लगा था। दरअसल फिल्म की शूटिंग के दौरान सलमान काफी लेट आया करते थे। इसी बात को लेकर एक दिन Salman Khan से पहले तो फिल्म निर्देशक सावन कुमार नाराज हुए और फिर डैनी ने भी Salman Khan से कड़े लहजे में बात की। इस बीच डैनी और Salman Khan की काफी बहस हो गई। उन दिनों सिने जगत में डैनी की बेहतरीन धाक थी और सलमान अपने पैर जमाने की कोशिश कर रहे थे। दोनों के हॉट टॉक का यह नतीजा निकला कि दोनों ने फिर साथ में 23 साल तक कोई फिल्म नहीं की। डैनी हर उस फिल्म में काम करने से इनकार कर देते थे जिस फिल्म की लीड भूमिका में Salman Khan होते थे, लेकिन फिर अचानक एक दिन डैनी के मन में सलमान के प्रति काफी प्यार उमड़ गया। 2014 में एक इंटरव्यू के दौरान danny denzongpa ने सलमान को लेकर कहा, सलमान डाउन टू अर्थ इंसान है, उन्हें देखते ही ये समझ आ जाएगा कि वो क्या फील कर रहा है। अगर वो आपको पसंद नहीं करता तो वो चीज उसकी आंखों में दिख जाती है। उन्होंने कहा था कि वो जो कुछ भी कहता है वो सीधा कहता है। डैनी ने आगे कहा कि सलमान आज बड़ा स्टार बन गया है, वो रियल हीरो है, वो 1980 का अमिताभ बच्चन है और वाकई वो आज टॉप पर है। एक से लेकर 10 नंबर तक वही है, बाकी सभी स्टार 10 के बाद आते हैं। वो जनता का रियल स्टार है। वक्त बदला और एक्टर के दिल में सलमान के लिए इज्जत और प्यार उमड़ गया। 23 सालों के बाद इन दोनों सितारों ने फिल्म Jai ho में एक साथ काम किया। Jai ho में सलमान के लिए डैनी ने पहली बार अपना एक नियम भी तोड़ा। रिपोर्ट्स बताती है कि डैनी ने भले बहुत फिल्मों में काम किया हो, मगर वो अपनी शर्तों पर काम करते थे और कभी गर्मियों में शूट नहीं करते थे, लेकिन फिल्म Jai ho के लिए उन्होंने अपना ये नियम भी तोड़ दिया। दोस्तों, बॉलीवुड की इसी प्रकार की मजेदार और इंटरेस्टिंग किस्से सुनने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.